नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। शिक्षकों की छुट्टी को लेकर सख्त हुए KK Pathak. खेलों के प्रशिक्षण के लिए इस दिन तक करें आवेदन। मछली उत्पादन में इस वर्ष आत्मनिर्भर होगा उत्तर Bihar. कोरोना की वैक्सीन Corvovax Patna आई, 12 से 14 साल के बच्चों को भी लगेगी। सुनील गावस्कर ने दूसरे टेस्ट में इन दो खिलाड़ियों को दिखाया टीम इंडिया से बाहर का रास्ता। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Gaya में Mini Pitripaksha Mela की हुई शुरुआत। Bihar के Gaya में बीते 29 दिसंबर 2023 से Mini Pitripaksha Mela की शुरुआत हो चुकी है, जो कि 15 जनवरी 2024 तक चलने वाली है। ऐसे में पितरों को मोक्ष दिलाने की कामना से देश के अनेक राज्यों से बड़ी संख्या में पिंडदानी Gaya जी को पहुंच रहे हैं। बता दें, खरमास में पिंडदान की बड़ी मान्यता है, जिस वजह से कपकपाने वाली ठंड होने के बावजूद भी भारी मात्रा में पिंडदानी यहां पहुंच रहे हैं। बता दें कि अहले सुबह से लेकर करीब चार बजे शाम तक पिंडदान का कर्मकांड चलता है। मालूम हो कि खरमास में पिंडदान करने से पिंडदानी को सुख की प्राप्ति होती है, वहीं पितरों को सीधे स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा इस दिन से होगी शुरू। बीते दिन सोमवार को Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा वर्ष 2024 में होने वाली तीसरे चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा को लेकर संशोधित रिवाइज्ड कैलेंडर जारी कर दिया गया है, जिसके तहत इस परीक्षा का आयोजन 24 अगस्त को किया जाएगा। वहीं इसका रिजल्ट 24 सितंबर 2024 को जारी किया जाएगा। मालूम हो कि बीपीएससी के द्वारा कैलेंडर में कहा गया है कि अब हर साल शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 24 अगस्त को आयोजित की जाएगी। वहीं इस वर्ष चालीस हजार पाँच सौ छह प्रधान शिक्षकों की नियुक्ति के लिए भी बीपीएससी परीक्षा आयोजित की जाएगी। हालांकि इस परीक्षा को लेकर अभी तिथि तय नहीं की गई है। इसके अलावा sub divisional agriculture officer and equivalent assistant director agriculture engineering में के नौ सौ इक्यासी पदों पर भी नियुक्ति के लिए परीक्षा आयोजित की जाएगी। Bihar में IAS और IPS अफसरों को मिला promotion. Bihar में भारतीय प्रशासनिक सेवा के सात और पंद्रह IPS अफसरों को नए साल का तोहफा देते हुए प्रमोट कर दिया गया है। वहीं ग्यारह IPS अफसरों को डीआईजी रैंक में promotion मिला है। इसके अलावा तीन डीआईजी को आईजी रैंक में promotion मिला है। बता दें कि इस बारे में अधिसूचना जारी कर दी गई है। मालूम हो कि जिन तीन IPS को आईजी में promotion दिया गया है उनमें डीआईजी शिवदीप लांडे, डीआईजी गरिमा मलिक और डीआईजी एस प्रेमलता के नाम शामिल है। वहीं जिन ग्यारह IPS को डीआईजी में promotion मिला है उनमें एसपी मीनू कुमारी, एसएसपी राजीव मिश्रा, एसपी दीपक वर्णवाल, सहायक नीलेश कुमार, कमांडेंट मृत्युंजय कुमार, तौहीद प्रवेज, एसपी अभय कुमार लाल, राशिद जमा, अनिल कुमार, अरविंद कुमार गुप्ता और प्रमोद कुमार मंडल के नाम शामिल है। इसके अलावा जिन सात IPS को सचिव बनाया गया है उनमें डॉक्टर आसिमा जैन, कार्तिकेय धनजी, प्रणव कुमार, गिरवर दयाल सिंह, नीलम चौधरी, सुरेश चौधरी और संजय दुबे के नाम शामिल हैं। अगलगी हादसे में Bihar के चार मजदूरों की मौत पर CM Nitish ने व्यक्त की गहरी शोक संवेदना। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा महाराष्ट्र के औरंगाबाद स्थित दस्ताना फैक्ट्री में अगलगी हादसे में Bihar के चार मजदूरों की मौत पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। उन्होंने कहा कि औरंगाबाद स्थित दस्ताना फैक्ट्री में अगलगी हादसे में Bihar के चार मजदूरों की मौत अत्यंत दुखद है।
इस अगलगी हादसे में Bihar के मृतकों के परिजनों को मुख्यमंत्री राहत कोष से दो दो लाख रुपए अनुग्रह अनुदान दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री ने स्थानिक आयुक्त नई दिल्ली को निर्देश दिया है कि महाराष्ट्र सरकार से आवश्यक समन्वय स्थापित कर मृतकों के पार्थिव शरीर को Bihar लाने की समुचित व्यवस्था सुनिश्चित की जाए। शिक्षकों की छुट्टी को लेकर सख्त हुए KK Pathak. Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा राज्य के सभी जिलों के जिलाधिकारियों और उप विकास आयुक्तों को निर्देश देते हुए कहा गया है कि शिक्षकों के अवकाश लेने की मनोवृत्ति पर रोक लगाई जाए। उन्होंने कहा कि एक साथ स्कूल में 10 प्रतिशत से अधिक शिक्षकों के अवकाश स्वीकृत नहीं किए जाएं, इसे सुनिश्चित कराएं। KK Pathak के द्वारा कहा गया कि एक फरवरी से बोर्ड की वार्षिक परीक्षाएं शुरू होनी है। ऐसे में आवश्यक है कि सभी शिक्षक बच्चों को ठीक से पढ़ाएं, शिक्षकों की उपस्थिति स्कूल में बेहतर हो, शिक्षकों पर कड़ा अनुशासन बनाए रखने की भी आवश्यकता है। बोर्ड परीक्षा को लेकर माध्यमिक स्कूलों में विशेष कक्षाएं आयोजित की जा रही हैं। ऐसे में आवश्यक है कि शिक्षकों की छुट्टी पर नियंत्रण लगाई जाए। Bihar में अप्रैल से दिसंबर तक उन्नीस हजार एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए की हुई प्राप्ति। बीते दिन केंद्र सरकार के द्वारा गुजरे वर्ष यानी 2023 में जीएसटी संग्रह को लेकर आंकड़ा जारी किया गया है, जिससे यह जानकारी सामने आई है कि Bihar में अप्रैल से दिसंबर 2023 के दौरान जीएसटी संग्रह में वार्षिक 10 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। Bihar का जीएसटी संग्रह इन महीनों में उन्नीस हजार एक सौ सत्तावन करोड़ तक पहुंच गया। बता दें कि जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार पिछले वर्ष के समान अवधि अप्रैल दिसंबर दो हजार बाईस में यह सत्रह हजार तीन सौ साठ करोड़ रुपए थी। वहीं दिसंबर दो हजार तेईस में एक हजार चार सौ सत्तासी करोड़ रुपए की प्राप्ति हुई है। यह पिछले वर्ष की समान अवधि से चौदह प्रतिशत अधिक है, क्योंकि दिसंबर दो हजार बाईस में एक हजार तीन सौ नौ करोड़ रुपए मिले थे। वहीं पड़ोसी राज्य उत्तर प्रदेश ने बारह प्रतिशत, बंगाल ने दस प्रतिशत और झारखंड ने चार प्रतिशत की वृद्धि दर्ज कराई है। मछली उत्पादन में इस वर्ष आत्मनिर्भर होगा उत्तर Bihar. बहुत जल्दी उत्तर Bihar मछली उत्पादन में आत्मनिर्भर होने वाला है। दरअसल Bihar के सीतामढ़ी जिला में वर्ष 2023 में लगभग डेढ़ हजार मीट्रिक टन मछली उत्पादन में वृद्धि हुई है। यह वर्तमान में अभी तीन हजार नौ सौ तिरानवे हेक्टेयर जल क्षेत्रों में लगभग बीस हजार मीट्रिक टन मछली उत्पादन हो रहा है, जिससे मुख्य रूप से रोहू, नैनी, ग्रास कार्प, सिल्वर कार्प व पंगेसियस समेत अन्य प्रजाति शामिल है। बता दें कि एक अनुमान के अनुसार जिले में साठ से सत्तर फीसदी लोग मछली खाने के शौकीन हैं। यही कारण है कि जिले में प्रतिदिन लगभग 2000 मीट्रिक टन आंध्र प्रदेश व पश्चिमी बंगाल से मछली का आयात किया जाता है। बता दें कि सीतामढ़ी शहर, डुमरा व पुपरी में मत्स्य विक्रेताओं को स्थायी बाजार के साथ साथ दुकान उपलब्ध कराई जाएगी, जिसकी जिम्मेवारी जिला मत्स्य अधिकारी की होगी। खेलों के प्रशिक्षण के लिए इस दिन तक करें आवेदन। अगर आप भी वुशु, ताइक्वांडो, कबड्डी, तलवारबाजी, कराटे और फुटबॉल को सीखने के इच्छुक है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इन खेलों के लिए Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के द्वारा इच्छुक खिलाड़ियों को गैर आवासीय प्रशिक्षण दिया जाने वाला है, जो कि राज्य के तीन स्थानों पर दिया जाएगा। ऐसे में यह प्रशिक्षण लेने के इच्छुक अभ्यर्थी पाँच जनवरी दो हजार चौबीस तक अपना आवेदन कर सकते हैं। इस संबंध में जिला खेल पदाधिकारी की ओर से पत्र भी जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि गैर आवासीय खेल प्रशिक्षण के तहत Patna जिले के बारहवीं उच्चतर माध्यमिक विद्यालय फुलवारी शरीफ में वुशु खेल खेल भवन सह व्यायामशाला, राजेंद्र नगर में ताइक्वांडो एवं कबड्डी एवं गुलजारबाग स्टेडियम Patna सिटी में तलवारबाजी, कराटे और फुटबॉल खेल का गैर आवासीय प्रशिक्षण दिया जाएगा। इच्छुक आवेदक पाटलिपुत्र खेल परिसर कंकड़बाग में हाथों हाथ आवेदन जमा करा सकते हैं।
कोरोना की वैक्सीन Corvovax Patna आई, 12 से 14 साल के बच्चों को भी लगेगी। राज्य में कोरोना से बचने के लिए बूस्टर डोज नहीं लेने वाले लोग या फिर 12 साल से 14 साल के किशोर जो वैक्सीन से वंचित रह गए थे, उनके लिए Corvovax वैक्सीन मंगाई गई है, जो कि लोगों को निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएगी। बता दें कि इस वैक्सीन को लेने के लिए जिला के सिविल सर्जन कार्यालय या जिलों के डिस्ट्रिक्ट इम्यूनाइजेशन ऑफिसर से संपर्क किया जा सकता है। मालूम हो कि पाँच हजार वैक्सीन स्टॉक में है। ऐसे में यदि वैक्सीन की जरूरत होती है तो और भी वैक्सीन मंगाई जाएगी। फिलहाल इसको लेकर गाइडलाइन का इंतजार किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य के अस्पतालों में कोरोना संक्रमित लोगों के लिए बेड रिजर्व करके रखा गया है। कोचिंग में पढ़ाने वाले सरकारी शिक्षकों पर चलेगा KK Pathak का डंडा। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा एक बार फिर से उन सरकारी शिक्षकों पर शिकंजा कसा जाएगा जो कोचिंग संस्थानों में बच्चों को पढ़ाने का काम करते हैं या फिर लंबे समय तक बिना बताए स्कूल से गायब रहते हैं। बता दें कि विभाग की ओर से इन शिक्षकों पर कार्रवाई की जाएगी। इस संबंध में अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा नए साल के पहले दिन राज्य के सभी जिलों के जिलाधिकारियों और उप विकास आयुक्तों को इससे संबंधित निर्देश जारी कर दिया गया है, जिसमें कहा गया है कि राज्य के सभी सरकारी स्कूलों के भगोड़े शिक्षकों को निलंबित किया जाएगा, उनके खिलाफ विभागीय कार्रवाई भी की जाएगी। वहीं कोचिंग संस्थानों में पढ़ाने वाले शिक्षकों को भी कार्रवाई के लिए चिन्हित किया जाएगा। इसके अलावा शिक्षकों की छुट्टी लेने की प्रवृत्ति पर रोक लगाने की भी योजना है। Bihar में ट्रक और बसों के ड्राइवर्स ने हिट एंड रन कानून का किया विरोध। बीते दिन Bihar की राजधानी Patna समेत प्रदेश के कई जिलों में हिट एंड रन मामले में केंद्र सरकार के द्वारा लाई गई नई कानून को लेकर ट्रक और बसों के ड्राइवर के द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया, जो कि अब तक जारी है, जिससे कि लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बता दें कि ट्रक ड्राइवर का कहना है कि दस हजार रुपए की तनख्वाह मिलती है, ऐसे में नए कानून के मुताबिक कहाँ से जमानत के लिए सात लाख रुपए लाएंगे। दूसरी जिल्लत भरी जिंदगी है हम लोगों की। दरअसल नए कानून के तहत रोड एक्सीडेंट के बाद भागने वाले ड्राइवरों को 10 साल की सजा और 7 लाख रुपए तक का अर्थदंड का प्रावधान है। हालांकि इसमें यह भी कहा गया है कि कोई आरोपी ड्राइवर घायल को अस्पताल पहुंचाता है तो उसकी सजा भी कम कर दी जाएगी, लेकिन इससे पहले ड्राइवर को थाने से ही जमानत मिल जाती थी। Bihar का पहला सीबीजी प्लांट तैयार, रोज 3000 किलोग्राम गैस का उत्पादन। Bihar का पहला कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट विक्रमगंज के घोसिया गांव में बनकर तैयार हो चुका है, जिसकी शुरुआत जनवरी में खरमास के बाद किया जाएगा। बता दें कि इस प्लांट के लिए कच्चा माल यानी कि पुआल और गोबर जुटा लिया गया है। मालूम हो कि इस प्लांट के शुरू होने से सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि किसान पराली को नहीं चलाएंगे, जिससे प्रदूषण भी नहीं होगी। बता दें कि एक अनुमान के तहत यहाँ रोजाना बीस हजार किलो पराली और दस किलोग्राम गोबर से करीब तीन हजार किलो कंप्रेस्ड बायोगैस तैयार किया जाएगा, जिसका इस्तेमाल वाहनों में किया जाएगा। इसे खरीदने के लिए आईओसी यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा अग्रीमेंट कर लिया गया है। इस प्लांट में सीबीजी के साथ जैविक खाद भी तैयार होगा। दरभंगा से दिल्ली के लिए पहली बार खुली अमृत भारत ट्रेन। बीते दिन नए साल के मौके पर Bihar के दरभंगा से अयोध्या और दिल्ली को जोड़ने वाली प्रदेश की एकमात्र अमृत भारत एक्सप्रेस ट्रेन दिल्ली के लिए रवाना हुई। बता दें कि यह ट्रेन दरभंगा से अपराह्न तीन बजे आनंद विहार के लिए खुली। बता दें कि इस ट्रेन में शयनयान श्रेणी के ग्यारह, साधारण श्रेणी के नौ एवं एसएलआरडी के दो सहित कुल चौबीस कोच शामिल है। इस ट्रेन को प्रधानमंत्री के द्वारा तीस दिसंबर दो तेईस को हरी झंडी दिखाई गई थी। यह ट्रेन नियमित रूप से सप्ताह में दो दिन दरभंगा से सोमवार और गुरुवार को और आनंद विहार से मंगलवार और शुक्रवार को संचालित होगी। ट्रेन के सीतामढ़ी पहुंचने पर केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ एवं confederation of all India traders के जिलाध्यक्ष राजेश कुमार सुंदरकर के नेतृत्व में लोको पायलट और ट्रेन मैनेजर का स्वागत किया गया। कर्पूरी ठाकुर की सौवीं जयंती पर जेडीयू की होगी रैली। जेडीयू के द्वारा एक बार फिर से कर्पूरी ठाकुर की सौवीं जयंती को लेकर Bihar की राजधानी Patna में एक रैली का आयोजन करने का निर्णय लिया गया है, जिसे पहले ठंड का हवाला देते हुए रद्द कर दिया गया था। इस बारे में जेडीयू राष्ट्रीय महासचिव राजीव रंजन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर की सौवीं जयंती पर Patna के वेटनरी कॉलेज मैदान में भव्य रैली का आयोजन किया जाने वाला है, जिसमें शामिल होकर उनकी नीतियों व आदर्शों को अपने जीवन में उतारने का संकल्प ले। उन्होंने कहा कि कर्पूरी ठाकुर ईमानदारी और सादगी की ऐसी मिसाल थे जो एक बार उप मुख्यमंत्री और दो बार मुख्यमंत्री रहने के बावजूद भी अपना एक घर तक नहीं बनवा सके। हमारे नेता नीतीश कुमार कर्पूरी ठाकुर की नीतियों और विचारों को आगे बढ़ा रहे हैं। सुनील गावस्कर ने दूसरे टेस्ट में इन दो खिलाड़ियों को दिखाया टीम इंडिया से बाहर का रास्ता। तीन जनवरी से भारत और साउथ अफ्रीका के खिलाफ केपटाउन में सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच खेला जाने वाला है। ऐसे में इस मैच को लेकर भारत के पूर्व बल्लेबाज सुनील गावस्कर के द्वारा टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन चुनी गई है। दरअसल स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए सुनील गावस्कर के द्वारा कहा गया कि सारे टेस्ट के लिए भारत की प्लेइंग इलेवन में दो चेंज करने की सलाह दी। उन्होंने कहा, मेरा प्लेइंग इलेवन में ज्यादा चेंज नहीं होगा। मुझे लगता है कि अगर जडेजा पूरी तरह से फिट होंगे तो वह आर अश्विन की जगह टीम में लौटेंगे। इसकी वजह यह है कि अश्विन का पिछले मैच में इस्तेमाल बेहद कम हुआ था। इसके अलावा एक बदलाव बॉलिंग डिपार्टमेंट में हो सकता है। मुकेश कुमार प्लेइंग इलेवन में प्रसिद्ध कृष्णा को रिप्लेस कर सकते हैं। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा कब शुरू होगी?
तीसरे चरण।
Option A 20 January, option B 21 January, option C 24 August, option D 25 अगस्त। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 24 अगस्त। अगला सवाल, Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के द्वारा दिए जाने वाले खेलों के गैर आवासीय प्रशिक्षण के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख क्या है? Option A 20 January, option B 15 January, option C 10 January, option D 5 January. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 5 जनवरी। अगला सवाल, Gaya में Mini Pitripaksha Mela कब तक चलने वाली है? Option A 15 January, option B 20 January, option C 15 February, option D 20 February. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 15 जनवरी। अगला सवाल, Bihar के कितने IPS को डीआईजी रैंक में promotion मिला है? Option A 7, option B 11, option C 15, option D 21। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 11। अगला सवाल, Bihar के पहले कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट में कितने किलोग्राम गैस का उत्पादन होगा? Option A 3000 kilo, option B 4000 kilo, option C 5000 kilo, option D 6000 kilo.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तीन हजार किलो। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, कुश कुमार यादव, अनवर करीम खान, राजेश संथाली, अविनाश कुमार, आकाश कुमार, नन्नू गोलू कुमार, पुष्पक कुमार, मोहम्मद अफजल मंसूरी, राजकिशोर महतो, जितेंद्र ठाकुर, बाबूलाल मरांडी, कन्हैया कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में नौ वर्ष को लेकर कितनी चहल पहल बनी रही? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।